Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 1 English Arihant workbook, जिसमें कि आज हम पढ़ने वाले हैं grammar chapter7 prepositions. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। आप भी अपना वर्कबुक निकालिए और मेरे साथ-साथ बनाना स्टार्ट कीजिए prepositions. तो हम सबसे पहले ये जानेंगे कि prepositions किसे कहते हैं। The words which show the relation of one thing to another are called as prepositions. तो देखिए, हम लोग preposition उसे कहते हैं जो रिलेशन होता है एक चीज़ से दूसरे चीज़ का, ठीक है, वन थिंग्स टू अनदर, ठीक है, तो उसे हम इस रिलेशन को कहेंगे preposition, ठीक है। एग्जाम्पल में जैसे in, on, over, under, behind, in front of, between, near, below, above, etcetera. तो ये सारे क्या है, एग्जाम्पल्स हैं prepositions के। जैसे आप देख सकते हैं कि ये दो चीज़ का कैसे है रिलेशन। अंडर, ये चीज़ क्या है, इसके नीचे है, ठीक है। इसके ऊपर क्या है, ओवर, ओवर है, ये चीज़ ऊपर रखा हुआ है। ये है इसके अंदर रखा हुआ है, इन इसके ऊपर है, ठीक है, ऑन। उसके बाद इन फ्रंट ऑफ सामने में है, बिहाइंड पीछे में है, नेक्स्ट टू इसके पास है, ठीक है। तो ये सारे क्या है, एक रिलेशन है, एक चीज़ से दूसरे चीज़ का आपस में रिलेशन है, तो इस रिलेशन को हम कहेंगे preposition. अब इसमें exercise है, choose the prepositions from the words given in the box. अब यहाँ बॉक्स में दिया गया है, इसमें आपको चूज़ करना है prepositions कि कौन-कौन सा prepositions है, ठीक है। The prepositions in the box are, कौन-कौन सा है, ऑन, अंडर, एबव, इन। तो ये सारे preposition हैं। उसके बाद है choose the correct prepositions from the brackets to complete the sentences. अब यहाँ पर ब्रैकेट में दिया गया है, इसमें आपको करेक्ट preposition ढूंढना है और लिखना है, ठीक है। द एग इज क्या होगा, in, in the nest. Egg कहाँ है, नेस्ट के अंदर है, ठीक है। तो यानी कि एग और नेस्ट ये दोनों का आपस में रिलेशन है, ठीक है। इसके बाद है Neeta is under the tree, क्या होगा, अंडर। नीता कहाँ है, ट्री के अंडर है, यानी कि नीचे है, ठीक है। यानी नीता और ट्री का आपस में रिलेशन है। The jug is on the table, jug कहाँ है, टेबल के ऊपर है, यानी टेबल का और जग का आपस में रिलेशन है, ठीक है। The bear is in the jungle, तो जंगल में बियर है, ठीक है। कहाँ है बियर, बियर जंगल में है, यानी कि जंगल और बियर दोनों का आपस में रिलेशन है।
A key is in the lock, क्या होगा? इन। ये की कहाँ है? की जो है ना लॉक के अंदर है, ठीक है, लॉक में है। तो ये की और लॉक ये दोनों का आपस में रिलेशन है, यानी कि आपको इसे याद करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा कि जो आपस में रिलेशन होता है किसी भी चीज़ का, ए, तो इसे हम prepositions कहते हैं, ठीक है। तो आपको इसे अच्छे से पढ़ना है इस चैप्टर को, क्योंकि थोड़ा बहुत एग्ज़ाम्स में आता है तो इससे भी क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो आप इसे अच्छे से पढ़िए। और कैसा लगा मेरा पढ़ाना मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए bell icon को ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.